हेलो व्यूवर्श वेल्कम तू माई चैनल सो आज का प्लान का प्लॉट साइज 25 फीट इन्टू 28 फीट का है जो कि एक दो बेडरूम का हाउस प्लान है साथ में एक बाइक पर्किंग के लिए पार्किंग अरिया है इस प्लान का फ्रांट साइड 25 फीट का है और इधर 28 फीट का है इस प्लान में ग्राउन लेवल से प्लिन्थ हाइड 2 फीट 6 इंच का है और ग्राउन लेवल से इस्ट्यार अरिया का हाइड और पार्किंग हाइड 1 फीट 6 इंच का है इधर में इन्टीगेट है जो कि इधर से एन्टी होने के बाद आप ड्राइंग होल में आएंगे जो कि इधर ड्राइंग होल है इस ड्राइंग होल का मेजर्मेंड इधर 13 feet 9 inch का है और इधर 10 feet का है इस ड्राइंग हल में बेंटिलेशन के लिए इधार एक विंडो भी प्रोवाइड के गया है और ड्राइंग हल में आप इसी तरह सोफा भी रख सकते हैं इधार एक छोटा सा पार्किंग एरिया है जो कि आप आराम से दो तिन बाई पार कर सकते हैं इस पार्किंग एरिया का मेजरमेंट इधार 6 फीट 10 इंच का है और इधार 11 फीट 4 इंच का है इस उसके बाद इधार इस्ट्यार है जो कि आप इस इस्ट्यार एरिया का मेजरमेंट इधार 13 फीट 6 इंच का है और इधार 6 फीट 6 इंच का है so stair cup width 3 feet 3 inch का है trade up का 9 inch का है and riser 6 inch का है so इधार एक bedroom है जो कि इस bedroom का measurement इधार 10 feet का है और इधार 11 feet 4 inch का है so इस bedroom में proper ventilation के लिए दोनों side में दो window भी provide किया गया है so इसके बाद इधार एक common toilet है जो कि इस toilet का measurement इधार 6 feet 7 inch का है और इधार 5 feet का है so इसके बाद इधार और एक bedroom है जो कि इस bedroom का measurement इधार 10 feet का है और इधार भी 10 feet का है इस बैटरूम में proper ventilation के लिए दोनों साइड में दो window भी provide किया गया है इस बैटरूम के पास में इधार एक kitchen है जो कि इस kitchen का measurement इधार 9 feet 4 inch का है और इधार 5 feet का है इस kitchen का ventilation के लिए इधार एक window भी provide किया गया है सो कीचन के पास में इधार एक छोटा सा पुजा रूम प्रोवाइट किया गया है जो कि इस पुजा रूम का मेजरमेंट इधार 4 फिट का है और इधार 5 फिट का है सो दोस्तो आज का प्लैन आपको कैसा लगा आप कॉमेंट करके जुरूर बताए और प्लैन पसंद रहे तो विडियो को जुरूर एक लाइक कर दिजिए और आप इस प्लैन में थोड़ा बहुत चेंज करना चाते हैं तो आप कर सकते हैं नहीं तो आप इसी तरह इस प्लैन को भी बना सकते हैं सो इस प्लान को कारने के लिए आपको एप प्रोक्स 12 लाक कोश परेगा सो चलिए आप देख लेते इस बिलिंग का कॉलम ले आऊँड कहां पर कॉलम प्रोवाइड किया गया है सो आप देख सकते हैं इस बिलिंग का कॉलम ले आऊँड आप इसी तरह इस बिलिंग का कॉलूम का पोजिशन भी कर सकते हैं इस बिलिंग में total number of column 13 है कॉलूम का size 10 inch into 10 inch का है एंड इस बिलिंग में wall 5 inch रखा है आप चाहिए तो इस बिलिंग में external wall 10 inch का भी कर सकते है आप देख सकते हैं इधर stair का details आप इसी तरह stair भी कर सकते हैं इस बिलिंग में main entry gate का height आपका 6 feet 6 inch रहेगा और इस बिलिंग में ground level से plain height आपका 2 feet 6 inch का है एंड ground level से stair area का height 1 feet 6 inch का है तो दोस्तो अब चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन ओन कर लेना तो जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आपको notification मिलते रहे सो चलिए मिलते हैं और एक new plan के साथ कर दो मिलते हैं अलाओ करना यह हम है कर funniest कर दो तो चैनल को उते हैं इंड न 오सिर से वह कर तो करीं पर्याय। कैने कर दो यह壓 भाट करें नहाब कर जैंड़ कर पूसित तो कर दो कर दो टते ह боль hem चलки हैं और का है